हे गाइस, कैसे आप सब? मैं हूं निखिल और आप सभी का स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। Figma tutorials are finally back. पिछले figma tutorials को आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला हमें उन वीडियोस पर। और आप में से जिन लोगों ने भी पिछले वाले figma वीडियोस नहीं देखे हैं उनके लिए मैंने एक कंप्लीट प्लेलिस्ट बनाई हुई है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे figma में prototyping कैसे की जाती है। हमने वेबसाइट तो डिजाइन कर ली, बट वो फंक्शन कैसे करेगी वो शोकेस करने के लिए हम क्रिएट करते हैं उस डिजाइन का प्रोटोटाइप, या सिंपल वर्ड्स में figma animation भी कह सकते हो। अब क्योंकि ये हमारा पहला वीडियो है figma prototyping या animation के ऊपर, तो मैं हर चीज आपको इन डेप्थ में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। वैसे देखा जाए तो एक बार आपको कंसेप्ट समझ में आ गया तो आपके लिए काफी इजी और सिंपल हो जाएगा। And by the end of this video आप अपने खुद के प्रोटोटाइप्स बना पाओगे। बट वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर करें कि आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। एम करते हैं 2000 लाइक्स का इस पर्टिकुलर वीडियो पे। तो इसी के साथ चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। बहुत लोग मुझे पूछते हैं कि मैं जो ट्रांजिशंस एंड ओवरलेज यूज़ करता हूँ अपने वीडियोस में वो कहाँ पे मिलेंगे। तो आप लोगों के लिए मैंने क्रिएट किया है ये कंटेंट क्रिएशन बंडल, जिसमें आपको मेरे सारे transitions, overlays and even sound effects मिल जाएंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ऑल राइट, तो गाइज यहाँ पर है हम लोग figma के अंदर स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले तो एक डिज़ाइन फाइल क्रिएट करके और क्रिएट करेंगे एक फ्रेम। तो मैं फ्रेम टूल सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पर हमें बहुत सारे प्रीसेट्स मिल जाते हैं, तो मैं सेलेक्ट करूँगा MacBook Pro 16 preset. Okay, there you go. और हम लोग ऐड करेंगे राउंडनेस ऑफ अराउंड 70। ठीक है, मैं इस फ्रेम को नाम दे देता हूँ 01। अब सबसे पहले तो हमें हमारा जो पिज़्ज़ा रोटेटिंग मूवमेंट है या प्रोटोटाइप है उसका बेस क्रिएट करना है। तो उसके लिए जो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी बना के रखा हुआ है उसे मैं इमेजेस जो है वो कॉपी कर लेता हूँ और पेस्ट कर देता हूँ इमेजेस। ठीक है, इसको मैं पूरी तरीके से डिलीट कर दूंगा ताकि हम लोग एकदम ज़ीरो से जो है वो स्टार्ट कर पाए, और इसे भी मैं अनग्रुप कर लूँगा। तो ये है पिज़्ज़ा के इमेजेस। और बाय द वे आपको जो FREE Resources में जो भी यूज़ कर रहा हूँ इमेजेस वगैरह, वो आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, तो वहाँ से जाके आप डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर सकते हो। ऑल राइट, तो सबसे पहले तो उस मैकेनिज्म को क्रिएट करने के लिए मैं यहाँ पर जाकर क्रिएट करूँगा एक एलिप्स और बड़ा सा ये एलिप्स बना लेंगे कुछ इस तरीके से। फिर मैं प्रेस करूँगा shift R to bring up the rulers और इसे यूज़ करके हम गाइड्स बनाएंगे। तो इस तरीके से हम गाइड्स यहाँ पर, यहाँ पर और एक सेंटर में मैं स्नैप कर दूंगा। और गाइड्स का हम लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करने वाले हैं इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर। आप लोग देखोगे जैसे जैसे हम आगे जाएंगे बहुत यूज़फुल आते हैं गाइड्स। ठीक है, अब ये मैंने गाइड्स इसलिए बनाए हैं ताकि हम अपना जो पिज़्ज़ाज है उसे स्नैप कर पाए यहाँ पर।
तो सबसे पहले तो पिज़्ज़ा को एक अलाइनमेंट में सेट कर देते हैं कि पहला हमें कौन सा पिज़्ज़ा चाहिए, दूसरा कौन सा चाहिए। तो पहला मैं ले लेता हूँ इस वाले को, ठीक है, फिर दूसरा ये, तीसरा ये और चौथा ये, ठीक है, ओके। तो इसको मैं क्लिक करूँगा, ऑल्ट होल्ड करके डुप्लीकेट बनाऊँगा और यहाँ पर ड्रैग कर लूँगा। और मेक श्योर करना है कि हमारा जो शेप है वो सबसे नीचे हो, ओके। फिर मैं यहाँ पर जाऊँगा और इसे प्रॉपरली अलाइन करने की कोशिश करूँगा सेंटर में। अब मैंने तो अब जो मेथड मुझे सही लगा मैं उस मेथड से आपको बताऊँगा जिस मेथड से मैंने क्रिएट किया। अगर आपके पास कोई बेटर वे है या कोई और मेथड है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर इस प्रोसेस को और फास्ट किया जा सकता है तो मैं भी सीखना चाहूँगा, कि मैं खुद भी सीख रहा हूँ prototyping. तो इस तरीके से हमने यहाँ बना लिया है। मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा जो पिज़्ज़ा का साइज़ है उसे बड़ा करना चाहिए या तो इस सर्कल को थोड़ा छोटा करना चाहिए। बट अगर हम वो करेंगे तो इससे मुझे फिर से जो गाइड है उसको थोड़ा सा उसमें चेंजेस करना पड़ेगा, which is fine. All right, और पिज़्ज़ा की पोजीशन मैं इस तरीके से ट्राई करूँगा कि प्रॉपरली जो है सेंटर में रखना है। और इसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ क्यों, क्योंकि जब हम इसे सिलेक्ट करके रोटेट करेंगे ना, ये प्रॉपर रोटेट होना चाहिए। Oh and it is rotating properly. अब ये कैसे फिगर आउट करें कि ये प्रॉपरली रोटेट हो रहा है कि नहीं, तो इस एरिया में फोकस करना। ये जो है ना, ये जैसे इस गाइड से ये जो सर्कल है ये हमेशा लाइंड अप ऐसे ही होना चाहिए, ऊपर नीचे नहीं जाना चाहिए। अगर कोई भी एंगल गलत होगा या प्रॉपरली अलाइन नहीं होगा ये ग्रुप, तो वो जो है वो एंगल ऊपर नीचे जाएगा सर्कल का, मतलब सर्कल जो है वो उस लाइन के आगे चले जाएगा। बट यहाँ पर देख रहे हो कि मैं रोटेट कर रहा हूँ और वो सर्कल उसी लाइन पे रोटेट हो रहा है, तो दैट मीन्स हमने प्रॉपरली इसे सेट किया है, विच इज़ गुड. तो अब मैं इन सारी चीज़ों को सिलेक्ट करके ग्रुप कर दूंगा, राइट क्लिक करूंगा या कंट्रोल जी प्रेस कर सकते हो तो ग्रुप करने के लिए। इस ग्रुप को मैं नाम दे देता हूँ pizza G R P, pizza group. Okay, group में कोई मैसेज नहीं करेगा, बैड जोक। एनीवेज ठीक है, इन सबको सेलेक्ट करेंगे और टाइडी अप कर लेंगे ताकि ये प्रॉपरली जो है वो अलाइनमेंट में रहे एक दूसरे के साथ। ओके, और काफ़ी अभी बड़ा है साइज़ तो इसे मैं छोटा कर लेता हूँ, ऑल्ट और शिफ्ट होल्ड करके कुछ इस तरीके से, क्योंकि हम इसे यहाँ पर यूज़ करेंगे हमारे डिज़ाइन में। अब डिज़ाइन में मैं जो भी टेक्स्ट यूज़ करने वाला हूँ मैं सिंपली यहाँ से कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, क्योंकि ये बहुत ही सिंपल है, मतलब सिंपल सा लोगो और मेन्यू टैब्स मैंने ऐड किए हुए हैं, तो ये आप सिंपली टाइप ऑन कर सकते हो। एंड या दैट्स ऑल. सो मैं इस तरीके से पहले तो सारी चीज़ों को सिलेक्ट करके कॉपी कर लेता हूँ कंट्रोल सी प्रेस करके, और यहाँ पर आकर कंट्रोल we कर दूंगा पेस्ट करने के लिए। अब जो चीज़ें मुझे आपको बतानी है, क्या-क्या चीज़ें करनी है, वो मैं डिलीट कर दूंगा ताकि हम लोग उसे ज़ीरो से पूरा जो है वो क्रिएट कर पाए। जैसे कि ये टेक्स्ट हमें नहीं चाहिए अभी, और ये इसी तरीके से मैंने पिज़्ज़ा यहाँ पर लाइंड अप किए हुए हैं, तो इन्हें मैं डिलीट कर देता हूँ ताकि हमने जो बैच बनाया था पिज़्ज़ा का वो मैं यहाँ पर सेट कर पाऊँ। ऑल राइट, तो ये सही लग रहा है। और बॉर्डर्स बना देंगे, हमारा जो फ्रेम है मेन, ये फ्रेम है मेन, तो यहाँ पर जाकर मैं ऐड करूँगा स्ट्रोक ऑफ अराउंड थ्री पिक्सल्स और कलर, क्योंकि मैं पिज़्ज़ा हट का लोगो लिया है पिज़्ज़ा हट का, तो उसी को मैच करने वाला कलर मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा। ऑल राइट, अब पिज़्ज़ा के बीच में थोड़ी सी मुझे स्पेसिंग और चाहिए, तो मैं इन सारों को फिर से सिलेक्ट करूँगा और टाइडी अप कर देंगे। ओके, तो ये मैंने प्रॉपर पोजीशन पे सेट कर दिया है। अब और एक चीज़ मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा कि मैंने यहाँ पर ड्रॉप शेडो ऐड किया था पिज़्ज़ा के लिए, तो वो मैंने कैसे कैसे किया मैं बताता हूँ। तो सिलेक्ट करना है, इफेक्ट्स में जाना है, प्लस में ऐड करना है, ड्रॉप शेडो ऐड हो जाएगा। फिर हम जाएंगे इफेक्ट सेटिंग्स में और जो पोजीशन है उसको प्रॉपरली एडजस्ट करेंगे एक्स एंड वाई को, और जो कलर है वो हम पिकविप करेंगे पिज़्ज़ा से ही। वो बहुत लाइटर कलर पिकविप हो गया, तो थोड़ा सा मुझे डार्कर टोन चाहिए कुछ इस तरीके से। ओके, एंड ओपेसिटी काफ़ी कम रखेंगे कुछ ऐसे, और जो ब्लर है उसे बढ़ा दूंगा, तो एक अच्छा सा एक ड्रॉप शेडो हमें देखने मिल जाता है। ओके, और फिर आपका एक बार ड्रॉप शेडो रेडी हो जाए, यहाँ पर मैंने ऑलरेडी ऐड किया था, इसे डिलीट कर दूंगा। एक बार ये रेडी हो जाए तो ओ, इसे सिलेक्ट करना है, कंट्रोल सी प्रेस करके, और बाकी सब पिज़्ज़ा पे कंट्रोल वी करके पेस्ट कर देना है। ऑल राइट, अब हम अब हमने जो ग्रुप बनाया था उसे हम यहाँ पर लेके आते हैं और इस फ्रेम के अंदर हमें डालना है। मेक श्योर करना है कि ये फ्रेम के अंदर रहे। और फिर मैं क्या करूँगा कि जो पहला पिज़्ज़ा है, जो ये वाला, तो इससे मैं यहाँ पर लेके आने की कोशिश करूँगा रोटेट करके। तो I think it's this one. Okay, तो एक बार ये पिज़्ज़ा मिल गया, इसे प्रॉपरली मैं एडजस्ट कर लेता हूँ जो एंगल मुझे चाहिए उसके लिए। This is looking fine I think. तो जब मैं रोटेट करूँगा तो इस तरीके से ये रोटेट होगा। सो या इट्स परफेक्टली डन। अब हम फिर से गाइड्स यूज़ करेंगे और वो क्यों वो आपको आगे पता चलेगा। तो मैं फिर से यहाँ पर गाइड्स ऐड करूँगा इस पिज़्ज़ा को प्रॉपरली पोजीशन पे रखने के लिए। और फिर जैसे फर्स्ट पेज पे ये पिज़्ज़ा दिख रहा है, तो मतलब कि इस पर आपने क्लिक किया है, वो दिखाने के लिए मैं इस पिज़्ज़ा को भी एलिवेट कर दूंगा। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, के प्रेस करेंगे स्केल टूल में जाने के लिए और इसे मैं स्केल करूंगा बाय वन पॉइंट थ्री, ताकि इससे लगे कि इस पर आपने क्लिक किया है तो ये एलिवेट हुआ है। तो जब आप ये सिलेक्ट करोगे तो ये ऊपर आएगा और ये अपने नॉर्मल पोजीशन पे चले जाएगा। And that is exactly what I want.
एंड ये डैश से भी एक आइडिया आ जाता है कि ये वाला जो पिज़्ज़ा है वो सिलेक्टेड है, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि जब मैं इस पिज़्ज़ा पे क्लिक करूँ तो दूसरी फ्रेम आए जब जो कि दूसरा पिज़्ज़ा होगा। तो वो करने के लिए, वो लाने के लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले तो इन गाइड्स को मैं निकाल देता हूँ। इन गाइड्स की अभी हमें ज़रूरत है नहीं। ओके, तो हमारा जो फर्स्ट फ्रेम है वो रेडी है। अब क्रिएट करेंगे नेक्स्ट फ्रेम, तो ऑल्ट होल्ड करेंगे, क्लिक करके ड्रैग करना है जिससे नेक्स्ट फ्रेम क्रिएट हो जाएगा। अब हमने रोटेट कर, अब हम रोटेट करेंगे और लेके आएंगे हमारे नेक्स्ट पिज़्ज़ा को जो कि है ये वाला। और क्योंकि हमने गाइड्स क्रिएट किए हुए हैं तो हम एग्जैक्टली प्लेस कर सकते हैं जहाँ पर हमें इस पिज़्ज़ा को प्लेस करना है। अगर गाइड नहीं क्रिएटेड होता तो आगे पीछे हो सकता था। फिर इस पिज़्ज़ा की जो साइज़ है उसे हम फिर से नॉर्मल साइज़ पे कर देंगे प्लेस। तो के प्रेस करूँगा स्केल टूल में जाने के लिए और इसे सेट कर देंगे वन वन फाइव पर। फिर मैं इसे स्केल करूँगा, अगेन के प्रेस करूँगा और इसे स्केल करेंगे वन पॉइंट थ्री से। एंड इस डैश को भी मैं यहाँ पर मूव कर लूँगा इस तरीके से। एंड फिर इसी तरीके से मैं और दो फ्रेम्स बना लेता हूँ इन दो पिज़्ज़ाज़ के लिए। ओके, तो हमारे चारों ही स्लाइड्स रेडी है। अब हम शुरू करेंगे सबसे fun part which is prototyping. तो अब पहले तो हमें बेस एक क्रिएट करना है कि हमें कैसा टाइप का animation चाहिए। तो जैसे मैं चाहता हूँ कि जब मैं इस सेकंड पिज़्ज़ा पे क्लिक करूँ तो ये पिज़्ज़ा रोटेट हो गया है, तो हम लोगों ने ऑलरेडी रोटेट कर दिया है, और फिर ये बड़ा हो जाए और ये डैश भी यहाँ पर एडजस्ट हो जाए। तो वो करने के लिए हमें सबसे पहले तो स्विच करना है प्रोटोटाइप पर। तो अभी हम डिज़ाइन में है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हम प्रोटोटाइप सेक्शन में आ जाएंगे। फिर मैं क्या करूँगा, इस सेकेंड पिज़्ज़ा को लिंक करूँगा इस वाले स्लाइड से, ताकि जब सेकेंड पिज़्ज़ा पे क्लिक हो तो ये वाला स्लाइड आ जाए। और यहाँ पर हम सिलेक्ट करेंगे कैसा टाइप का हमें animation चाहिए। तो ये दिखा रहा है कि इस पर क्लिक करने पर हम आ जाएंगे फ्रेम टू में। animation जो चाहिए वो मैं रखूँगा स्मार्ट एनिमेट और यहाँ पर इसे ईज आउट पे रखूँगा। बहुत सारे अलग-अलग प्रीसेट है, जैसे बाउंसी भी है। तो हम ऐसे यहाँ पर हमें एक प्रीव्यू देखने मिल जाता है कि किस तरीके का animation रहेगा। तो अगर आपको बाउंसी चाहिए तो आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हो अलग-अलग चीज़ों के साथ। कस्टम स्प्रिंग भी यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हो, बट मैं सिलेक्ट करूँगा अभी के लिए हम काफ़ी बेसिक चीज़ें कर रहे हैं तो ईज आउट के साथ जाएंगे, बट आप एक्सपेरिमेंट करो अलग-अलग प्रीसेट के साथ मैं कहूँगा। नेक्स्ट चीज़ जो चाहिए कि इस टैब में आने के बाद जब मैं फिर से अगर मुझे इस टैब में आना है तो मैं इस पिज़्ज़ा पे क्लिक करूँगा। तो इस पिज़्ज़ा पे क्लिक करने के बाद मैं चाहता हूँ कि ये टैब दोबारा आ जाए। तो यहाँ पर हमने इसे लिंक कर दिया और सेम यहाँ पर जो हमने चेंजेस किए थे वो आ गए। यहाँ पर मुझे एक चीज़ बढ़ानी है, यहाँ पर मैं इसे सेट कर दूंगा थ्री हंड्रेड और सॉरी सिक्स हंड्रेड एम एस पर, और इसे भी मैं सेट कर दूंगा सिक्स हंड्रेड एम एस पर।
तो हमने हमारा पहला जो लिंक है वो क्रिएट कर लिया है। अब चलिए इसे प्रीव्यू करते हैं। तो यहाँ पर जाना है आपको, क्लिक करना है प्रीव्यू पर और ये प्रीव्यू विंडो यहाँ पर ओपन हो जाएगी। कुछ सेकंड्स लेंगे इसे लोड होने के लिए और फिर जैसे ही मैं इस पिज़्ज़ा पे क्लिक करूँगा, बूम। अब ये काफ़ी अपना बेसिक स्टेज में, पर you get the idea of किस तरीके से ये काम करता है। बहुत ही अच्छा लग रहा है, पर इसे हम और भी ज़्यादा डायनामिक बनाएंगे, देखते हैं कैसे। तो सबसे पहली चीज़ मैं चाहता हूँ कि ये जब यहाँ पर रोटेट होके आए पिज़्ज़ा, तो इसमें एक हल्का सा रोटेशन हो, तो मैं इस पिज़्ज़ा को सिलेक्ट करूँगा डबल क्लिक करके, ठीक है। जाएंगे डिज़ाइन में और मैं इसे रोटेट करूँगा हल्का सा। ओके, तो मैं चाहता हूँ कि ये आगे रोटेट हो जाए कुछ इस तरीके से। फिर से अगर मैं प्रोटोटाइप में जाऊँ, इसे प्रीव्यू करूँ, तो देख रहे हो कि किस तरीके से ये रोटेट हो रहा है। पर मैं चाहता हूँ कि ये और थोड़ा सा रोटेट हो, तो फिर से डबल क्लिक करेंगे और इस तरीके से इसे रोटेट कर दूंगा। अब अगर इसे मैं प्रीव्यू करूँ, बहुत ही कूल लग रहा है एज यू कैन सी। इसी तरीके से मैं इन सारे टैब्स को कनेक्ट कर लेता हूँ। तो अब मैं चाहता हूँ कि जब मैं थर्ड पिज़्ज़ा पे क्लिक करूँ तो थर्ड फ्रेम आ जाए, तो यहाँ पर इसे लिंक कर देंगे। ओके, जब मैं सेकंड पे क्लिक करूँ तो फिर से सेकंड फ्रेम आ जाए। ओके, फिर जब मैं फोर्थ पे क्लिक करूँ तो फोर्थ फ्रेम आ जाए। एंड फिर फोर्थ फ्रेम में जब मैं थर्ड फ्रेम पे क्लिक करूँ या थर्ड पिज़्ज़ा पे क्लिक करूँ तो थर्ड फ्रेम आ जाए। तो काफ़ी बेसिक सा हमने यहाँ पर लिंकिंग जो है वो कर लिया है। ओह, ये लिंक नहीं हुआ, तो इसे फिर से मैं लिंक कर देता हूँ इस तरीके से। ओके, अब मैं अगर यहाँ पर जाकर प्रीव्यू करूँ, let's see, second, third and fourth. तो देख सकते हो कितना इजी है इस तरीके से लिंकिंग करना। और यहाँ पर एक बार आपको बेस समझ में आ जाए कि कैसे आप प्रोटोटाइप क्रिएट करते हो, तो फिर आप जाके इसे और भी ज़्यादा एडवांस बना सकते हो। जैसे हमने रोटेशन वगैरह ऐड किया था, आप देख सकते हो। तो इसी तरीके से मैं इन पिज़्ज़ाज में भी रोटेशन ऐड कर दूंगा। तो यहाँ पर जाना है, इसे मैं रोटेट करूँगा कुछ इतना, और फिर इस पिज़्ज़ा को भी मैं रोटेट कर दूंगा कुछ ऐसे। अब अगर मैं इसे प्रीव्यू करूँ, देख सकते हो किस तरीके से ये रोटेट होके आ रहा है। It's looks very nice. अब यहाँ पर एक और चीज़ मुझे करनी है कि मैं चाहता हूँ कि जब मैं पीछे जाऊँ ना, तब ये पिज़्ज़ा भी रोटेट होके पीछे आए, ठीक है, क्योंकि अभी हम आगे जा रहे हैं तो पिज़्ज़ा रोटेट होके अंदर आ रहा है, बट जब हम बैक जा रहे हैं ना तो पिज़्ज़ा रोटेट नहीं हो रहा है। तो वो हमें एक चीज़ और ऐड करनी है। तो वो कैसे करना है वो थोड़ा सा ट्रिकी है, बट मैं आपको बताता हूँ कैसे। तो आपको क्या करना है, सेकेंड फ्रेम में जाना है और इसे मैं रोटेट कर लूँगा। यहाँ पर फर्स्ट पिज़्ज़ा लेके आऊँगा, ठीक है, और इस पिज़्ज़ा को मैं आगे रोटेट कर दूंगा इस तरीके से। एंड फिर से हम इस ग्रुप को सिलेक्ट करेंगे और इस पिज़्ज़ा को मैं यहाँ पे लेके आ जाऊँगा। तो अब इसे अगर मैं प्रोटोटाइप में जाकर प्रीव्यू करूँ तो देखते हैं हमें क्या दिख मिलता है। तो देख रहे हो कि जैसे ये पिज़्ज़ा पीछे आ रहा है तो ये भी पिज़्ज़ा रोटेट होके पीछे आ रहा है। पहले ये स्टैटिक आ रहा था, जैसे अगर मैं यहाँ से जाऊँ थर्ड में, थर्ड से सेकंड में जाऊँ तो ये स्टैटिक वे में आ रहा है। बट जो फर्स्ट में हम जाएंगे, फर्स्ट और सेकंड में देख सकते हो काफ़ी अच्छा एक कॉम्बिनेशन है जो रोटेट होके आ रहा है। तो इसी तरीके से हम सारे बाकी के फ्रेम्स में भी चेंजेस कर लेंगे। तो मैं जाऊँगा थर्ड वाले फ्रेम में, डिज़ाइन में जाएंगे सबसे पहले तो इस वाले फ्रेम में जाएंगे, रोटेट करके फिर से सेकेंड वाला जो पिज़्ज़ा है उससे मैं लेके आ जाऊँगा यहाँ पर, इसे सिलेक्ट करूँगा और इस तरीके से आगे रोटेट कर दूँगा और फिर से ग्रुप को सिलेक्ट करके जो पिज़्ज़ा था उसी पिज़्ज़ा को यहाँ पर लेके आ जाएंगे। सेम चीज़ यहाँ पर, और ये हो गया है हमारा prototype of this pizza rotation ready. अब मैं क्या कर सकता हूँ, अब जो सर्कल्स है, जो ग्रे सर्कल्स हमने गाइड के लिए बनाए थे उन्हें जाकर डिलीट कर सकता हूँ चाहिए तो, या तो फिर मैं सिंपली जाके उसे हाइड कर सकता हूँ। तो मैं तो हाइड ही करूँगा, डिलीट नहीं करूँगा। एलिप्स है उसे मैं हाइड कर दूँगा। अब और एक चीज़ मुझे यहाँ पर करनी है कि यहाँ पर मैंने ड्रॉप शेडो ऐड किया था पिज़्ज़ाज में, वो मुझे इन पिज़्ज़ाज में भी ऐड करना है, तो वो मैं क्विकली कर देता हूँ। यहाँ पर जाकर इसे कॉपी कर लूँगा, कंट्रोल सी, और बस यहाँ पर जाकर कंट्रोल वी पेस्ट कर दूँगा, जिससे एक अच्छी डेप्थ आ जाती है हमारे पूरे सीन में। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट प्रोटोटाइप रेडी। अब चलिए इसे फिर से जाके एक बार प्रीव्यू करते हैं। सो दिस इज सेकेंड. और जैसा कि आपने देखा, इसे रेडी करना, बनाना बहुत ज़्यादा इजी है। बस थोड़ी सी आपकी प्री प्लानिंग चाहिए कि आपको एग्जैक्टली क्या करना है, वो आपके माइंड में क्लियर होना चाहिए। अब और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप ये जो मेरा, अ, मेन सीन है इसमें एक चीज़ नोटिस करो, अगर यहाँ पर जाकर मैं इसे प्रीव्यू करूँ, जैसे हम फ्रेम बाय फ्रेम आगे बढ़ते हैं तो ये जो टेक्स्ट है ना वो भी एनिमेट हो रहा है, जो पिज़्ज़ाज के नेम है वो भी चेंज हो रहा है। तो वो मैंने कैसे किया, तो चलिए देखते हैं कि वो हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं। और ये टेक्निक बहुत सारे अलग-अलग जगह पे आप यूज़ कर सकते हो, ज़रूरी नहीं कि आपको इसी डिज़ाइन में यूज़ करना है। तो मैं चाहूँगा यहाँ पर सबसे पहले तो हम नेम डिसाइड कर लेते हैं पिज़्ज़ा का। मैंने बहुत ही रैंडमली चीज़ों को नेम दिया था, मुझे एग्जैक्टली पिज़्ज़ाज के नेम भी नहीं पता थे, तो वो मैं यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। ऑल राइट, जो फॉन्ट मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है हेल्वेटिका। नाउ डिस्प्ले रेगुलर, सही है। अब जो भी आपके नेक्स्ट पिज़्ज़ा का नेम होगा वो भी आपको यहीं पे डालना है। तो ये वाला है, तो मैं इसे नाम दे देता हूँ लेट्स से मशरूम फ्लेक्स। तो मैं एंटर प्रेस करूँगा, डालूंगा मशरूम फ्लेक्स, एंटर करूँगा, थर्ड पिज़्ज़ा का नाम डालूंगा। तो मैंने चारों पिज़्ज़ाज के नेम यहाँ पर डाल दिए हैं। अब मुझे क्या करना है, राइट क्लिक करके इसे फ्रेम सिलेक्शन करना है और फिर इस फ्रेम को इस तरीके से मैं एडजस्ट कर लूँगा यहाँ पर, जिससे से फर्स्ट टेक्स्ट जो है वो कवर हो। और यहाँ जाकर मैं सिलेक्ट करूँगा क्लिप कंटेंट, ठीक है। फिर मैं इसका डुप्लीकेट लूँगा, ऑल्ट होल्ड करके क्लिक करके ड्रैग करूँगा, यहाँ पर लेके आ जाएंगे फ्रेम टू में, प्रॉपरली पोजीशन पे प्लेस कर देंगे। और बस मुझे डबल क्लिक करके इसके अंदर जाना है, डबल क्लिक एंड फिर एरो यूज़ करके इस तरीके से जो सेकंड टेक्स्ट है वो मैं यहाँ पर लेके आ जाऊँगा। अब मुझे यहाँ पर एक चीज़ करनी चाहिए थी जो कि मैंने नहीं की, तो मैं इसे डिलीट कर देता हूँ and that is adding guides. तो मैं शिफ्ट आर प्रेस करूँगा और इस तरीके से गाइड लेके आऊँगा यहाँ पर। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पर भी मुझे गाइड दिख रही है, तो इससे मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगा। ओके, तो गाइड्स हमने ऐड कर दिए हैं। अब मैं लूँगा इसका डुप्लीकेट, ऑल्ट होल्ड करके यहाँ पर इसे प्लेस कर दूँगा। तो इससे क्या होगा कि जो भी मैं सेकंड टेक्स्ट ऊपर लेके आ रहा हूँ, मुझे पता है कि उसे कौन से पोजीशन पे मुझे रखना है, तो ये रहेगा यहाँ पर। ओके, अब फिर से मैं ऑल्ट क्लिक करके ड्रैग करूँगा, यहाँ पर प्लेस कर दूँगा, डबल क्लिक करेंगे एंड फिर इसे मूव कर लूँगा ऊपर इस तरीके से, एंड there you go. बस और आपको कुछ नहीं करना है। अब अगर मैं जाऊँ प्रोटोटाइप में या प्रीव्यू करूँ इसे डायरेक्टली, बूम, हमारा जो टेक्स्ट एनिमेशन है वो भी रेडी है। काफ़ी सिंपल और easy. So that is a wrap guys. I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है prototyping या डिज़ाइन से related, I will be more than happy to answer. अगर आप लोग चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो डोप डॉट मोशंस और Nikhil Pawar पे। अगेन सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और मेक श्योर करें कि figma की पूरी प्लेलिस्ट अभी जाके चेकआउट करें, बहुत ही अमेजिंग ट्यूटोरियल्स है और आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.